प्रहा टाइम्स नाना करते करते बदल गया है आप सोच रहे होंगे कि क्या बदल गया है दरसल महावीतरन से टोरेंट पावर में बदल गया है कई मोर्चे आंदोलन के बाद दिसाए गाओं के कुछ लोगों पर डाइघर में मामला भी दर्ज हुआ था अभी नहीं उसी समय विरोध के दोरान पूरे शहर के जाने माने हस्तियों ने पूरी जोर लगा दी थी उसके बाद भी टोरेंट पावर अपनी पाउं पसार चुका है यानि टोरेंट पावर उन विरोधियों से आगे निकल गई है जिन लोगों ने कई महीनों से टोरेंट के खिलाफ अपनी आवाज उठाई थी टोरेंट के खिलाफ आप सबने सुना होगा कि नेताओं ने तो यहां तक अपनी जान देने की भी बात कही थी बहरहाल उनकी जान की परवाह नहीं की टोरेंट ने और मुम्बरा कलवासील डाएघर में अपना कबजा जमा चुका है अब उन नेताओं पर उन समाज सेवकों पर और उन नगर सेवकों पर भी सवाल उठता है कि आखिर क्यों चुप हैं टोरेंट पावर आ गई है अपना चार्ज भी संभाल ले है विरोधियों को जो टोरेंट पावर के कई महीनों से विरोध कर रहे थे आखिर कहा गए इसलिए कहना सही साबित हो रहा है कि नाना करते करते हां में बदल गया महावितरर से टोरेंट पावर में बदल गया है एक बात हमें और पता चला है सूत्रो द्वारा जो हमें पता चला है कि विरोध करने वालों में से कुछ लोग हैं जो टोरेंट पावर ने जिन्हें मना ली है अब ये नहीं बता सकते कि आखिर कैसे टोरेंट पावर ने उन्हे मनाई है या क्या वजह रही होगी लेकिन इतना पता चला है कि टोरेंट पावर विरोद करने वालों मेंसे कुछ लोगों को जरूर मना ली है बहरुर्अल वो उनका मामला है लेकिन कई महिनों से जो जन्ता की आस थी कि टोरेंट पावर नहीं आएगी और वो अब शहर में आ चुकी है आपके सामने है एक बात और हम आपको बता जें कि इसी मुद्दे पर चुनाओ के दर्मियान प्रहा टाइम्स के आमने सामने सो में नईम खान ने कहा था कि टोरेंट अगर नहीं आई तो मैं अपना भंगला छोड़ दूँगा तो वहीं दूसरी तरफ शमीम खान ने कहा था कि मैं अपनी जान दे दूँगा जिसका शहर में खुब वावाही हुई लेकिन उसका भी असर आपके सामने है क्या हुआ कुछ भी नहीं लेकिन नईम खान की बात सच हुई बहराल अब टोरेंट की बात करते हैं जबसे यानी एक मार्च से टोरेंट ने बिजली बेवस्था की जिम्मेदारी टोरेंट ने जबसे संभाली है तब से मुमरा कलवास सेल डायगर में तब से अब तक कहा कहा बिजली गई और कहा कहा केवल बलाष्ट हुए है हम आपको दिखाईए, मुम्रा में बिजली बेवस्था इतना खराब हो गई है कि लोगों का जीना मुहाल हो गया है, मगर 5 मार्च लगभग मुम्रा के इस शहर में हर हिस्से में बिजली 5-6 घंटा गायब थी, चाहे वो अलमास कालोनी हो, चाहे संजय नगर हो, चाहे वो समराट नगर हो, लगभग इसी तरह मुम्रा शहर अंधेरे में रहा, यानि बिजली बेवस्था सुधरने के बजाए और खराब होती नजर आ रही है, सबसे बड़ी बात यह है कि बिजली जाने का असर पढ़ाई करने वाले छात्रों पर पढ़ रहा है, बिजली ना होने के वज़ह से दिक्कते हो रही है, इलाके के लोगों ने बताया कि बिजली की वज़ह से लोगों को पानी भी नहीं मिल पा रहा है, क्योंकि पानी आने के वक्त बिजली नहीं रहती है, तस्वीरे देखें, ये पूरा शहर बिजली ना होने की वज़ह से अंधेरे में है, पूरे शहर में अंधेरे की वज़े से सन्नाटा पसरा हुआ है आपको बता दे कि दस्मी और बरावी की परिक्षा चल रही है और बिजली बिना लोगों को पानी नहीं मिल रहा है अब लोगों के जहन में एक सवाल बार बार उठ रहा है कि क्या आखिर बिजली जान बूच कर काटी जा रही है या फिर बिजली जाने की कोई और वज़ा है क्योंकि 6-7 घंटा बिजली जाना कोई मामूली बात नहीं है लोगों के कारोबार पर इसका जबरदस्त अचर पड़ेगा अलमास कालोनी से हमारे एक वीवर ने एक वीडियो भेजा है उसका कहना है कि 2-3 बार ये केबल डाल कर गए है मगर बार बार ये केबल जल जा रहा है इसी तरह का एक एलेक्ट्रिक बॉक्स है जिसमें बिजली का वायर दुरुस्त करते हुए किस तरह से सौर सटकेट हुआ और बाल बाल इस युवक की जान बची लोगों ने बताया कि जो बिजली ठीक करने के लिए आ रहे हैं उन लोगों को कुछ जादा जानकारी नहीं है जिसकी वज़े से बार बाल केबल बदलने के बाद भी जल जा रहा है मगर सवाल ये उठता है कि जब तक महावितरन था तब तक लोड सेडिंग बता कर बिजली तब भी 5-6 घंटा गायब रहती थी हलाकि लोग टोरेंट के विरोध में थे और कुछ लोगों का ये भी कहना था कि टोरेंट पावर आने से शहर की बिजली बेवस्था सुधर जाएगी मगर जिस तरह से पिछले 3-4 दिनों में मुम्रा कौसा अंधेरे में हुआ अब लोग ये सोचने पर मजबूर हो रहे हैं कि आखिर आने वाले दिनों में क्या होगा क्या बिजली बेवस्था सुधरेगी या फिर टोरेंट पावर आने के बाद भी इस शहर में अंधेरा रहेगा टोरेंट के खिलाफ लोग सोचल मेडिया पर भी अपनी भड़ास निकाल रहे हैं क्योंकि ज्यादा तर लोग टोरेंट के खिलाफ हैं क्यातार बिजली कटोथी के शिकायते सोचल मेडिया पर चर्चाएं तेज हो रही हैं क्योंकि तीन से चार दिन जो पिछले गये हैं उनमें पूरा मुम्रा शहर्ष लगभग अंधेरे में रहा तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहें प्रहार टेंग ताजा तक